इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एक स्टीम टरबाइन में Thrust Bearing को यूज़ करने का मेन पर्पस क्या है, उसके साथ साथ डिस्कशन करेंगे टरबाइन में कौन सा लोड को Thrust Bearing हैंडल करता है और Thrust Bearing का डिफरेंट कंपोनेंट के बारे में। पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे एक Thrust Bearing टरबाइन में कौन सा लोड को हैंडल करता है। Thrust Bearing टरबाइन में एक्सियल लोड को हैंडल करता है। टरबाइन का शाफ्ट का ऊपर थ्रस्ट कॉलर फिक्स होकर रहता है। ये थ्रस्ट कॉलर का मेन काम है ये शाफ्ट में जो एक्सियल थ्रस्ट क्रिएट होगा उसको ट्रांसफ़र करना बेरिंग को। ये जो बेरिंग है ये Thrust Bearing है, इसमें एक्सियल थ्रस्ट को ट्रांसफ़र करना इस कॉलर का काम है। जो Thrust Bearing है वो दो तरह का होता है, फ्लैट लैंड बेरिंग और टिल्टिंग पैड बेरिंग। इस फ्लैटलैंड बेरिंग का सरफेस में ग्रुप बना हुआ रहता है। इस ग्रुप दे के जो लुब्रिकेंट यानी कि लूब ऑयल है ये पास करता है। फ्लैटलैंड बेरिंग का ग्रुप के द्वारा जो डिवाइड हुआ है सरफेस उसको लैंड कहते हैं। Tilting pad bearing, tilting pad bearing का जो सरफेस रहता है डिवाइड वाला सरफेस उसको थ्रस्ट शो कहते हैं। और ये जो ग्रुप बना हुआ रहता है इस ग्रुप को सपोर्ट ब्रैकेट कहा जाता है। इस पिन को प्रोवाइड किया जाता है। इसका मेन पर्पज है कि ये जो Thrust Pad है ये शाफ्ट के साथ ना घूमे। ये हो गया कंप्लीट अरेंजमेंट एक टरबाइन का शाफ्ट के साथ Thrust Bearing का। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो इसको लाइक शेयर जरूर करना।